नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vishwajit नेरकर और Stock Genie में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि आज हमारा Lecture 5 है। Lecture 4 मैंने अभी अपलोड किया है रिसेंटली। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो इससे पहले के चारों लेक्चर्स आप इस वीडियो को देखने से पहले ज़रूर देख लें। मैं आपको बता दूं कि ये सारे लेक्चर्स मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर ये सीक्वेंस में आपको देखने हैं तो नीचे एक प्लेलिस्ट है the Indian stock market series, आप उसको एक बार प्ले कीजिए। प्रॉपर सीक्वेंस में पढ़ेंगे विथ प्रॉपर नोट्स तो आपको stock market जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ सारी चीज़ें अच्छे से समझेंगी। अब दोस्तों अगर आप मेरे साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। ये रही मेरी इंस्टाग्राम आईडी, आपको सिंपली Vishwajit नेरकर सर्च करना है और आपको मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल मिल जाएगी। रियल टाइम मार्केट अपडेट्स जो भी होते हैं, आप सभी को पता है कि मैं यूट्यूब पे तो करंटली डाल नहीं सकता, यूट्यूब पे इतना फटाफट से वीडियो बन के अपलोड नहीं किया जा सकता, बट मुझे इंस्टाग्राम पे लाइव अपडेट्स देने में काफ़ी आसानी होती है, इसीलिए मैं यहाँ पर मार्केट में जो भी पोजीशंस होती है, जो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डालता हूँ या फिर जो भी मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप्स में डाल रखे हैं, वो सारी पोजीशंस का लाइव अपडेट मैं यहाँ पे डालता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों कनेक्ट होने के लिए आपको सिर्फ यहाँ पे फॉलो करना है, और अगर आपको कोई दिक्कत होती है मार्केट की सीरीज़ के अंदर कोई डाउट होते हैं तो आप वीडियोस के कमेंट के नीचे लिख सकते हैं। लेकिन कोई पर्सनल डाउट है, जैसे अगर आपकी कोई पोजीशन है जिसके अंदर आपको लगता है कि maybe you need some guidance, तो आप मुझे यहाँ पे डीएम कर सकते हैं, मैं यहाँ पर आपको हेल्प करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। दोस्तों आज के टॉपिक की जो भी कॉन्सेप्ट्स है वो कौन सी कौन सी है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। Lecture 5 के अंदर जो भी टॉपिक्स है आज हम कवर करने वाले हैं, इसके अंदर हम सबसे पहले देखेंगे कि candlestick patterns एग्जैक्टली होती क्या है, इसको क्यों इतना इंपॉर्टेंस दिया जाता है। उसके बाद हम मेजर 5 जो टॉपिक्स है, मेजर 5 जो टाइप्स के कैंडल पैटर्न्स है, उन चीज़ों को हम कवर अप करेंगे और देखेंगे कि इन कैंडल्स का सिग्निफिकेंस रियल टाइम चार्ट्स में कैसे होता है। अब इस वीडियो के अंदर मैं चार्ट के ऊपर स्टडी करके नहीं दिखाऊंगा, द रीज़न is कि अभी मैंने आपको इन ट्रेडिंग व्यू के बारे में बताया हुआ नहीं है, तो आने वाली वीडियोस में जब मैं इन ट्रेडिंग व्यू का इंट्रोडक्शन दे दूंगा तो रियल टाइम में हम कैंडल स्टिक्स को एनालाइज भी करना स्टार्ट कर देंगे। आज के वीडियो में हम सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज लेने वाले हैं। मैंने डायग्रामेटिकली भी सारी चीज़ें बना रखी है, तो जो चीज़ें मैं यहाँ पर थ्योरेटिकली पढ़ाने वाला हूँ डायग्राम्स को देख के आप एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकते हैं। आज का जो वीडियो होने वाला है दोस्तों उसके अंदर आपको नोट्स की ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ेगी, बस थोड़ा सा विजुअलाइज करना पड़ेगा ताकि जो भी चीज़ें हैं आप अच्छे से समझ पाओ। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो मेरी बुक है the hundred C R plan from stock market, उसी का एक चैप्टर है, ठीक है, उसी के चैप्टर के अंदर जो भी कॉन्सेप्ट्स है वही हम डिस्कस करने वाले हैं। This is the chapter 5 of my book, जिसके अंदर मैंने सारी चीज़ें लिखी हुई है कि आपको अगर candlestick pattern देखना है तो किस तरीके से आप कवर अप कर सकते हैं।
तो आज बेसिकली मैं चैप्टर 5 जो भी इसके अंदर लिखा हुआ है उसको डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, candlestick patterns एग्जैक्टली है क्या? अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि candlestick pattern ये जो वर्ड है ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में रहता है, काफ़ी ज़्यादा लोग इसको फॉलो करते हैं। इसके पीछे का सिर्फ एक सिंगल रीज़न है, सारे इंडिकेटर्स जो हम इन फ्यूचर पढ़ने वाले हैं, आपको पता ही होगा कि इंडिकेटर्स होते हैं, आरएसआई होता है, एमएसीडी होता है, पिवोट पॉइंट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें जो होती है लैगिंग इंडिकेटर्स के नाम से जानी जाती है। अब लैगिंग इंडिकेटर का मतलब क्या है? लैगिंग इंडिकेटर का मतलब ये है कि कोई चीज़ जो आपको एक्शन लेने पे मजबूर करती है, लेकिन वो एक्शन आपको बहुत पहले लेना चाहिए था, लेकिन लैगिंग इंडिकेटर्स क्या करेंगे? लैगिंग इंडिकेटर्स आपको बाद में बताएंगे कि ये चीज़ ऐसे हो रही है। जस्ट इन केस मैं आपको बता दूं, अभी हम मूविंग एवरेजेस आने वाले वीडियोस में पढ़ने वाले हैं, तो उस केस में क्या होने वाला है कि आपको इंडिकेटर बोलेगा कि अब बाय करो, लेकिन according to price action, according to candlestick patterns, वो बाय ऑलरेडी पहले ही एग्जीक्यूट हो चुका होगा। मतलब यहाँ पर डिलेड एक्शन वाली जो चीज़ें होती है वो इंडिकेटर्स में देखी जाती है। लेकिन candlestick patterns की अगर मैं बात करूँ तो वहां पर आप रियल टाइम चेक कर सकते हैं, रियल टाइम प्राइस को देखकर बता सकते हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ मूव करेगा या नीचे की तरफ। This is the one of the most important reason जिसके वजह से candlestick patterns को बहुत ही ज्यादा जाना जाता है। अब candlestick patterns एग्जैक्टली आते कहाँ से है? candlestick patterns एक जापानीज टेक्नोलॉजी है, ठीक है, जैसे, अ, जापान के अंदर इसको किसी ने इन्वेंट किया था, ये सारे पैटर्न्स को ऑब्जर्व करके इसकी टर्मिनोलॉजीज बनाई गई थी। अब ये जो है थियोरेटिकली काफ़ी ज़्यादा हमें घुसने की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये वर्क कैसे करते हैं। अब candlestick pattern के अंदर बेसिकली 4 कंपोनेंट्स होते हैं जिसका नाम होता है OHLC, ठीक है। आप इसको नोट्स में लिख सकते हैं। वैसे यहाँ पर मैं जो फाइल अभी दिखा रहा हूँ इसका पीडीएफ भी मैं शेयर कर दूंगा, अगर आप मेरे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट होते हो और मुझे डीएम करते हो तो वहाँ पर मैं आपको शेयर कर दूंगा। रेस्ट आप अभी सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, स्क्रीन के ऊपर मैं ऑलरेडी चीज़ें ये लिखी हुई है, आप इसके स्नैप्स भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बात करूँ कि OHLC की, O H का, OHLC का मतलब होता है ओपन, हाई, लो और क्लोज। किसी भी candlestick pattern में ये सारे चार कंपोनेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर इन चारों कंपोनेंट्स का अपना अपना सिग्निफिकेंस है। सब candlestick patterns के अंदर ये कंपोनेंट्स का क्या इंपॉर्टेंस है ये रियल टाइम में आपको पता चलेगा अभी आने वाले टाइम में। अब OHLC की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डायग्रामेटिकली मैंने दोनों डायग्राम बना रखे हैं कि एक ग्रीन कलर की कैंडल कैसे दिखती है और एक रेड कैंडल, अ, कलर की कैंडल कैसे दिखती है। अब ग्रीन कलर की कैंडल के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर बुलिश कैंडल है, ठीक है। बुलिश कैंडल का मतलब क्या होता है कि इसके अंदर बुल्स एक्टिवेट है। अगर आपने Lecture 2, 3, 4 देखा होगा तो वहां पर मैंने आपको कहा होगा कि मार्केट के अंदर बुल रन जब आता है तो मार्केट ऊपर जाता है, बेयर रन जब आता है तब मार्केट नीचे आता है। तो बुल रन के अंदर या फिर बुलिश कैंडल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर प्राइस नीचे से ऊपर जा रही है। नीचे से ऊपर जाने का मतलब क्या है कि ओपन वो नीचे होगा और क्लोज कहीं ऊपर होने वाला है, ठीक है। अब इस कैंडल का जो ये डायग्राम मैंने आपके स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर क्या है कि ओपनिंग जो प्राइस है वो नीचे की तरफ है, क्लोजिंग जो प्राइस है वो ऊपर की तरफ है।
अब कोई चीज नीचे की तरफ ओपन होकर अगर ऊपर की तरफ क्लोज कर रही है तो उसको हम कहते हैं बुलिश कैंडल। अब सिमिलरली कैंडल का जो हाई है वो तो वही रहने वाला है, इसके अंदर कोई चेंज नहीं है। सिमिलरली बेरिश कैंडल के अंदर जो ओपनिंग है, बेरिश का मतलब क्या होता है, नीचे आना। बेयर्स का मतलब क्या होता है, बेयर्स का काम क्या होता है, प्राइस को नीचे लेके आना। अब यहाँ पर बेरिश कैंडल का मतलब क्या है कि ओपनिंग जो है हमारे पास ऊपर होने वाली है और जो क्लोजिंग है वो नीचे आने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर क्या है, ओपन ऊपर की तरफ है, क्लोज नीचे की तरफ है, हाई और लो अपने अपने प्लेस पर है जैसे बुलिश कैंडल में थे। अब यहाँ पर ये जो कलर है, आप सोच रहे होंगे कि अच्छा बेयर को रेड कलर क्यों दिया, बुलिश कैंडल को ग्रीन कलर क्यों दिया। ऐसा इसके अंदर कोई रूल नहीं है कि आप इसी कलर को देखो। ये सिर्फ और सिर्फ एक overall like all over the world ये जो प्रैक्टिस है ये फॉलो की जाती है कि जो ग्रीन कलर की कैंडल है वो बुल्स की कैंडल है, रेड कलर की कैंडल जो है यहाँ पर हमारी बेयर्स की कैंडल है। अब कलर्स आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, हो सकता है कि आपको पिंक कलर पसंद हो, हो सकता है वॉयलेट कलर पसंद हो, तो आप अपने हिसाब से इनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। मैंने कई बार देखा है कि लोग जो है अपने इंटरफेस को थोड़ा सा खूबसूरत बनाने के लिए अलग-अलग कलर्स यूज कर लेते हैं, तो वो आपकी मर्जी है, अनलेस एंड अनटिल आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पर जो candlestick patterns है, ठीक है, हम सीधा सीधा चलते हैं। मैंने इंट्रोडक्शन तो आपको दे दिया कि ये इतना सही इंट्रोडक्शन है, इसके अंदर ज़्यादा कुछ साइंस फिक्शन नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा सा कोई चीज़ है। अब यहाँ पर हम सिंपली चले जाते हैं कि हमारे candlestick pattern कौन से कौन से है। अब इस वीडियो के अंदर मैंने सोचा था कि मैं पांच candlestick patterns पढ़ाने वाला हूँ। The first one is be first one is going to be hammer, फिर हम पढ़ने वाले हैं डोजी, फिर ट्विन टॉवर, माराबुजू और एंगल्फिंग। लेकिन इस बुक के अंदर मैंने स्पिनिंग टॉप और ये सारी चीज़ें भी मैंने लिख रखी है, तो वो आप एक बार कंसिडर कर सकते हैं। बट अगर स्पिनिंग टॉप आपको नहीं भी पता तो कोई दिक्कत नहीं है। These five these five patterns जो मैं अभी आपको पढ़ाने वाला हूँ, ये मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा ऑब्जर्व किए जाते हैं और इन्हीं पैटर्न्स के ऊपर मोस्टली लोग जो है ट्रेडिंग कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना फेमस, ये फेमस फाइव candlestick pattern है जो मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। बाकी अगर आपको लगता है कि कोई और पैटर्न भी मुझे डिस्कस करना चाहिए सेपरेट वीडियो में, तो आप मुझे कमेंट्स के थ्रू बता सकते हैं, मैं उसका भी ट्रेडिंग करने का तरीका आपको बता दूंगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले माराबुजू कैंडल की। माराबुजू कैंडल का मतलब क्या है, इसका एक ये वर्ड कहाँ से आता है, ये वर्ड आता है जापानीज टेक्नोलॉजी, जिसका मतलब होता है बॉल्ड, ठीक है। अब बॉल्ड का मतलब क्या होता है, टकला। टकला मतलब क्या होता है, जिसके बाल नहीं होते। अब जिसके बाल नहीं होते, ये कैंडल को क्यों नाम दिया? अब देखो कैंडल स्टिक के अंदर जो भी एक कैंडल स्टिक होती है उसके जैसे मैंने आपको कहा चार कंपोनेंट्स होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कैंडल बनी हुई है इसके ऊपर ये दो नीचे एक पतली पतली सी लाइंस है, ठीक है, इनको हम लोग कहते हैं विक्स, W I C K S, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो विक्स है, अब इन विक्स का मतलब क्या होता है, ये सिर्फ एक ऊपर और नीचे की तरफ कुछ एक्सटेंशन है कैंडल के।
अगर किसी कैंडल में विक्स नहीं है तो उसको हम लोग कहते हैं टकलू कैंडल, ठीक है। टकलू कैंडल का मतलब क्या है, बॉल्ड कैंडल। अब यहाँ पर जापानीज टर्म्स में क्या है, बॉल्ड कैंडल कहा जाता है इसे। और ये वर्ड जो है मारूबुजू, ये मारूबुजू इसीलिए इसको कहा जाता है क्योंकि इसे बॉल्ड कैंडल के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है, there is no wick whatsoever, इसका कोई विक नहीं होता है। अब ग्रीन कैंडल और रेड कैंडल कैसे बनती है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। इसी तरीके से क्या होगा, बस यहाँ पे कैंडल जो है ओपन होती है, क्लोज होती है, उसके अलावा जैसे ही ओपन होती है कोई लो नहीं बनाती, जैसे ही क्लोज होती है कोई हाई नहीं बनाती। इसका मतलब इस कैंडल के अंदर हमें क्लियर इंडिकेशन मिलता है कि मार्केट में किसका ज्यादा डोमिनेंस चल रहा है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने स्क्रीन पे लिखा हुआ है the bulls are in full control. अब bulls are in full control का मतलब क्या है कि कैंडल जो है नीचे से ओपन हुई, ऊपर जाके क्लोज हुई, ऊपर से कोई भी सेलिंग प्रेशर नहीं आया। दोस्तों candlestick patterns जब आप ऑब्जर्व करते हो तो आपको साइकोलॉजी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए सिर्फ और सिर्फ नाम देख के गूगल मत कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ नाम देख के गूगल करोगे तो वो मैं भी करके आपको बता सकता था कि simply Google these terms and understand. लेकिन इस वीडियो को बनाने के पीछे का रीजन ये है कि आपको साइकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस पता हो कि किसी भी कैंडल में जब सेलिंग प्रेशर आता है तो उसको किस तरीके से ऑब्जर्व किया जाता है, बाइंग प्रेशर आता है तो किस तरीके से ऑब्जर्व किया जाता है, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पर दूसरी जो candlestick pattern है, जो, जो दूसरी मारूबुजू कैंडल है, उसके अंदर मैंने लिखा हुआ है the bears are in full control. अब bears are in full control का मतलब क्या है कि ओपनिंग हुई, प्राइस वहां पे तुरंत नीचे आई, there were no bulls in the market जो प्राइस को ऊपर पुश करे, बिकॉज अगर बुल्स मार्केट को ऊपर पुश करते तो यहाँ पर हमें एक विक देखने को मिल जाता, लेकिन बुल्स का, बुल्स इसके अंदर है ही नहीं, तो प्राइस जैसे ही ओपन हुई है नीचे आई है, और नीचे क्लोजिंग के टाइम पे भी कोई बुल्स नहीं आए, क्योंकि अगर बुल्स आते तो नीचे की एक विक जरूर बनती, वो प्राइस को ऊपर पुश करते। यहाँ पर विक ना आने का सिंपल सा इतना सा ही मतलब है कि जो भी प्लेयर मार्केट में है वो पूरी तरीके से डोमिनेंट है, क्योंकि छोटा सा भी यहाँ पर हमें पुश देखने को नहीं मिल रहा है। अब आई होप कि आपको मारूबुजू कैंडल जो है काफी क्लियर होगी। अब मारूबुजू कैंडल का सिग्निफिकेंस क्या है? मारूबुजू कैंडल जब भी आपको देखने को मिलेगी तो आपको ध्यान रखना है कि ये candlestick pattern बहुत ही पावरफुल है। जब भी आप किसी ट्रेड में हो, अगर ये आपके फेवर में आ रही है तो आपको कंट्रोल करना चाहिए, आपके ट्रेड को होल्ड करना चाहिए विद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। लेकिन अगर आपके ट्रेड के अगेंस्ट है तो आपको उसके अंदर for sure with proper risk management exit ले लेना चाहिए, क्योंकि जब जब ये कैंडल आती है तो मार्केट के अंदर जो प्लेयर है, अगर आप बुलिश हो और मार्केट में बेयर्स प्लेयर एंटर कर रहा है तो this is a clear sign of bears and this is a clear sign of trend reversal. Mostly ऐसी कैंडल कब देखने को मिलती है? जब ऑपरेटर्स इन्वॉल्व हो जाए। आपने देखा होगा कई बार होता है कि कोई भी स्टॉक एक, एक बहुत ही फ्लैट मूवमेंट में चल रहा है, एक घंटा दो घंटा ट्रेडिंग सेशन होता है ना हमारा नौ बजे से लेकर, अ, साढ़े तीन बजे तक, तो होता है कई बार कि मार्केट के अंदर कोई एक स्क्रिप्ट आप लेके चल रहे हो, लेट्स सपोज इंडसइंड बैंक, अब वहां पर एक बजे से लेकर लेट्स सपोज 9 बजे से लेकर 1 बजे तक वहां पर कोई भी मूवमेंट नहीं आई, मार्केट बिल्कुल शांत चल रहा था, इंडसइंड बैंक बिल्कुल फ्लैट चल रहा था। लेकिन 1 बजे के बाद सडन मूवमेंट आई और मार्केट एकदम से बुलिश हो गया। उसके बाद जो इंडसइंड बैंक है वो लगातार ऊपर के ऊपर ऊपर के ऊपर जा रहा है विथ नो पुल बैक, ऊपर से कोई प्रेशर नहीं आ रहा। इसका मतलब क्या है कि अब मार्केट के अंदर बुल्स एक्टिवेट हो चुके हैं, वो इंडसइंड बैंक को नीचे नहीं आने देंगे। इसका मतलब सिंपल सी एक ही बात है कि अगर आप बुलिश है तो आप अपने ट्रेड को होल्ड कीजिए, बेरिश है तो आप अपने ट्रेड को एग्जिट कर लीजिए। इसीलिए हमेशा मैं कहता हूँ ट्रेडिंग के अंदर स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप कि आपको इसका सिग्निफिकेंस समझ में आ रहा होगा। अब दोस्तों दूसरा पैटर्न जिसके बारे में हम बात करना चाहते हैं वो है डोजी। अब डोजी जो वर्ड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और doji pattern is one of the most powerful patterns. मैं आपको बता दूं कि मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग डोजी पैटर्न जब जब आता है मोस्टली, ठीक है, 95% ऑफ द टाइम्स हमें जो ये सक्सेस रेट देता है। लेकिन कई बार होता है कि हमारे पास जो है ट्रेंड रिवर्सल इसके आने के बाद भी नहीं होता, तो कई चीज़ें ऐसी होती है जो मार्केट के अंदर 5% प्रोबेबिलिटी पे हम छोड़ सकते हैं। तो हमारे पास जो हमारा मेन मोटो होना चाहिए वो 95% सक्सेस पे होना चाहिए, ना कि 5% लॉस पे। 5% लॉस पे रखोगे तो आपको ट्रेडिंग करनी ही नहीं चाहिए फिर, ठीक है। अब यहाँ पर हम डोजी पैटर्न की बात करते हैं। डोजी पैटर्न एग्जैक्टली है क्या, ये बनते कैसा है? डोजी पैटर्न सबसे पहले आप इन दोनों को छोड़ दो, ठीक है, ये जो इसके बाद वाले जो तीन डायग्राम्स है 1 2 3, आप इसको छोड़ दो। फिलहाल मैं आपको सिर्फ पहला पैटर्न समझा रहा हूँ और उसके बाद आपको बाकी के पैटर्न्स अपने आप समझ में आ जाएंगे। अब अगर मैं पहले पैटर्न की बात करूँ तो पहले पैटर्न के अंदर आपको दिख रहा होगा कि एक सिंपल सा, ठीक है, एक सिंगल लाइन बनी हुई है, ऊपर एक विक बनी हुई है, नीचे एक विक बनी हुई है, लेकिन अंदर कोई बॉडी नहीं है, ठीक है, अंदर बॉडी नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि जो आपका बायर है वो प्राइस को ऊपर लेके जाना चाहता है लेकिन सेलर उसको लेके नहीं जाने दे रहा, और जो आपका सेलर है वो प्राइस को नीचे लेके जाना चाहता है लेकिन बायर उसको लेके नहीं जाना दे रहा। इसका मतलब जो लड़ाई है बुल्स और बेयर्स की वो बहुत ही टक्कर की हो चुकी है। अब यहाँ पे दोनों में से कोई एक पावरफुल होने वाला है, वी डोंट नो कौन है, लेकिन इतना हम ये candlestick pattern देख के बता सकते हैं कि मार्केट के अंदर अब दोनों में से कोई एक प्लेयर जो है अब डोमिनेंस लेने वाला है, लेकिन करंट सिनेरियो में दोनों की पावर्स इक्वल है, तभी जाके आपको ये डोजी पैटर्न देखने को मिलेगा। अब डोजी पैटर्न बनेगा कैसे, देखो candlestick pattern का सिग्निफिकेंस या साइकोलॉजी समझने के लिए आप सिर्फ उस कैंडलस्टिक का बनने का तरीका देखो। डोजी पैटर्न किस तरीके से बनी होगी, ये जो candlestick pattern ये किस तरीके से बना होगा, प्राइस ओपनिंग हुई होगी, फिर ऊपर गई, ऊपर से सेलिंग प्रेशर आया, नीचे आ गई, नीचे से सेलिंग प्रेशर आया, अब ये इस पॉइंट से सेलिंग प्रेशर आया, प्राइस नीचे गया, फिर बुल्स आके ऊपर चले गए। अब इसका मतलब दोनों की तरफ से जब इक्वल प्रेशर मिल रहा है तो प्राइस के पास मूव करने के लिए चांस ही नहीं है। इसीलिए यहाँ पर ये जो सिंगल बीच में आपको सेंट्रिक, सेंट्रिक लाइन दिख रही होगी, ये सिंगल लाइन, इसका मतलब इतना सा ही है कि दोनों का जो कंपटीशन लेवल है इक्विवेलेंट चल रहा है, दोनों में से कोई भी पावरफुल इस टाइम पे नहीं है, दोनों के अंदर इक्वल ताकत है। अब दूसरा पैटर्न, दूसरा पैटर्न देखते हैं।
दूसरा पैटर्न जो है डोजी, ये पै-, ये पैटर्न आपको तब देखने को मिलेगा जब मार्केट के अंदर बेयर ज्यादा स्ट्रांग हो। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो पहला पैटर्न है ये कैंडल के अंदर ट्रेंड रिवर्सल का सिंबल है, ठीक है। ये जो पैटर्न है पहले क्रिस्ट, ये क्राइस्ट जैसा, ठीक है, ये प्लस सिंबल की तरह दिख रहा होगा आपको, ये जो है ट्रेंड रिवर्सल का सिंबल है। लेकिन बाकी के जो डोजीज है वो ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल नहीं है। अब इसके पीछे की साइकोलॉजी आप समझ सकते हैं। मार्केट में I guess बहुत सारे यूट्यूबर्स है जो कहते हैं कि doji is a kind of trend reversal, लेकिन मैं कहता हूँ कि हर एक डोजी ट्रेंड रिवर्सल नहीं होती, हर एक डोजी का अपना अपना मतलब है। लॉन्ग लेग डोजी, ठीक है, अब इसका वर्ड्स लोगों को याद करने में अगर कोई मजा आ रहा हो तो आप कर सकते हो। लॉन्ग लेग डोजी होती है, gravestone doji, dragon fly doji और फिर फोर प्राइस डोजी। इसका हमें कोई मतलब नहीं है, नाम से बस साइकोलॉजी समझने की कोशिश करो। दूसरा जो यहाँ पर मैंने आपके सामने जो डोजी बना के रखा हुआ है, ये डोजी आपको हमेशा तब देखने को मिलेगा जब मार्केट में बेयर ज्यादा एक्टिवेट है। आप ही सोचो, प्राइस ऊपर की तरफ ओपन हुई है, उसके बाद बुल्स ने प्राइस को ऊपर लेके जाने की कोशिश की है, बुल्स ऊपर लेके जाने की कोशिश कर ही रहे थे कि बेयर्स अंदर आ गए और प्राइस को नीचे पुश कर दिया। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है, ये एक इनडिसीजन का तरीका है, ठीक है। अब बेयर्स भी स्ट्रांग नहीं है, बुल्स भी स्ट्रांग नहीं है इसके अंदर। ये समझो क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि जब बुल्स एक्टिवेट हुए प्राइस ऊपर तो जरूर गई, लेकिन एक सिग्निफिकेंट पॉइंट पे बेयर्स एक्टिवेट होके प्राइस को वापस से नीचे लेकर आ गए। लेकिन अगर बेयर स्ट्रांग थे तो प्राइस को नीचे पुश करना चाहिए था, लेकिन प्राइस जो है नीचे नहीं गई, वहां से जहां से ओपनिंग हुई है वहीं पर क्लोजिंग हो गई। इसका सिंपल सा मतलब ये बनता है कि बेयर्स अभी स्ट्रांग तो है, लेकिन एज कंपेयर टू बुल्स अभी इनके पास मौका है कि ये और स्ट्रांग हो सकता है ताकि ये प्राइस को नीचे लेके चले जाए। अब ये जो candlestick pattern है, ये जो ग्रेवस्टोन डोजी है, ग्रेवस्टोन डोजी मतलब कौन सा, ये वाला ग्रेवस्टोन डोजी जो है, ये आपको मोस्ट प्रोबेबली तब देखने को मिलता है जब आपको एक बुल रन चल रहा हो। बुल रन के अंदर क्या होता है, प्राइस लगातार ऊपर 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 जा रही है, एक पॉइंट पे आने के बाद जो प्राइस है वो सैचुरेट होने लगती है, पॉइंट ऑफ सैचुरेशन आता है। आप सभी को पता होगा मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं भागता। जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो एक तरी, एक तरीके से थोड़ा करेक्शन दिखाएगा या स्टेबलाइज हो जाएगा। अगर स्टेबलाइज हो रहा है, वॉल्यूम हल्का सा नीचे गिर रहा है, अब वॉल्यूम की स्टडी हम बाद में करेंगे, फिलहाल वॉल्यूम का जो वर्ड मैंने यूज किया अगर आप उसको कंसिडर करना चाहते हो तो करो, लेकिन नहीं करना चाहते तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं, वो आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा। अगर वॉल्यूम गिर रहा है और साथ ही साथ अगर आपको ये प्राइस, ये वाला जो डोजी है that is gravestone doji, अगर ये आपको देखने को मिल रहा है तो वहां पर आपको कंसिडर करना चाहिए कि बुल रन के अंदर ये स्टॉक अब नहीं सस्टेन कर पाएगा। अगर नीचे आता है तो gravestone doji is a symbol कि अब यहाँ से प्राइस नीचे आने वाला है। ट्रेंड रिवर्सल इसके अंदर भी देखा जाता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ये भी एक इनडिसीजन की तरफ से कैंडल है। जैसे मैं कहता हूँ कि जो हमारे पास लॉन्ग लेग डोजी है, जो ये वाली डोजी है, इसको मैं हमेशा कंसिडर करता हूँ कि जब भी आती है ट्रेंड रिवर्सल होगा, I am 95% sure, in fact I should say 99% sure. लेकिन जब हमारे पास ग्रेवस्टोन डोजी आती है तो मैं इसको ट्रेंड रिवर्सल ना कह के मैं इसको कहता हूँ इनडिसीजन कैंडल। अब जिस तरीके से हमारे पास ग्रेवस्टोन डोजी एक इनडिसीजन कैंडल है, सिमिलरली हमारे पास जो ड्रैगन फ्लाई डोजी है वो भी इनडिसीजन कैंडल है। सिमिलरली जैसे मैंने आपको बताया कि ऊपर से सेलिंग प्रेशर आया इसीलिए ये बना, उसी तरीके से यहाँ पर जो हाँ जो ड्रैगन फ्लाई डोजी है उसके अंदर बाइंग प्रेशर आने की वजह से ये कैंडल बनती है। आई होप कि आपको ड्रैगन फ्लाई डोजी का साइकोलॉजिकल इंपैक्ट कैसे बनता है ये आपको समझ में आ रहा होगा। अब जो फोर प्राइस डोजी है, ठीक है, फोर प्राइस डोजी बस थ्योरेटिकली पढ़ाई जाती है, मैं भी इसके अंदर इसीलिए कवर करा रहा हूँ बिकॉज आपको पता होना चाहिए कि ये ये candlestick pattern एग्जैक्टली है क्या। अब ये फोर प्राइस डोजी जो है इसका नो विक होता है, ठीक है, इसका विक भी नहीं है, इसका बॉडी भी नहीं है, सिंपल सा लाइन है। ये वैसे कोई candlestick pattern नहीं होता, ये आपको तब देखने को मिलता है जब या तो प्राइस में अपर सर्किट लगा हो या तो लोअर सर्किट लगा हो। इसके अंदर कोई भी तरीके की बॉडी नहीं होती, जो भी बुल्स या जो भी बेयर्स है वो इक्वल कंपटीशन में रहते हैं, ना ही कोई किसी को पुश कर रहा है। एटलीस्ट कहीं पे पुश हो तो आप कंसिडर कर सकते हो कि ये डोमिनेंस हो रहा है, ये लड़ाई हो रही है। लेकिन जब बुल्स या फिर बेयर्स पूरी तरीके से कंट्रोल में होते हैं या फिर कह सकते हैं कि उनकी लड़ाई बिल्कुल इक्विवेलेंट कंट्रोल में चल रही है, तब जाकर हमारे पास ये पैटर्न बनता है। अगर आप एक बिगिनर हो तो आप इस पैटर्न को बिल्कुल इग्नोर कर सकते हो। मैं तो कहता हूँ अगर आप एडवांस लेवल के ट्रेडर भी हो तो भी आप इस पैटर्न को इग्नोर करके चल सकते हो। This pattern is of no significance. अच्छा, पैटर्न वर्ड के अंदर ब्रैकेट में डाल देना द फोर पीस डोजी, बाकी के तीन का सिग्निफिकेंस है, बाकी के तीन इंपॉर्टेंट है, वरना मैं क्यों ही पढ़ा रहा होता, ठीक है। अब यहाँ पे डोजी का इंपॉर्टेंस और डोजी का साइकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस एग्जैक्टली होता कैसा है मैंने आपको समझा दिया। आई होप कि आपको डोजी समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं हैमर की। Again a very powerful pattern, ये एक ट्रेंड रिवर्सल का बहुत ही पावरफुल साइन है। आपने देखा होगा इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं, ठीक है, कि जब एक बेयर रन चल रहा था, एक हैमर आया, उसके बाद एक बुल रन स्टार्ट हो गया है। अब यहाँ पर दो तीन चीजें जो आपको कंसिडर करनी चाहिए वो मैं आपको बताने वाला हूँ। हमेशा ध्यान रखना, और ये मैं आपके लिए रेगुलर वीडियोस में भी कहता रहता हूँ, इंस्टाग्राम पे जो मैं अपडेट्स डालता हूँ उसके अंदर भी मैं कहता रहता हूँ कि हमेशा देखिएगा जब कोई प्राइस नीचे कंटिन्यूसली गिर रही है और अगर एक पॉइंट पे आके वो सैचुरेट हो रही है और बड़े-बड़े विक्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, विक्स का मतलब क्या है, ये जो बड़ी-बड़ी बॉडीज है अगर ये देखने को मिल रही है तो this is a clear sign कि यहाँ पर स्टॉक जो है प्रॉपर सपोर्ट गेन कर पा रहा है, ठीक है। मैंने क्या कहा, प्राइस नीचे गिर रहा है इसलिए मैं सपोर्ट की बात कर रहा हूँ। अगर मैं सेम सिनेरियो उल्टा कंसिडर करूं, बुल रन के अंदर अगर सैचुरेशन हो रहा है और ऊपर से बड़ी-बड़ी विक्स आ रही है, इसका मतलब प्राइस जो है वो ऊपर की तरफ सैचुरेट हो चुका है और ऊपर से कंटिन्यूअस सेलिंग प्रेशर आ रहा है, इसीलिए ये लंबी लंबी विक्स बन रही है।
सिंपल सा मतलब क्या हुआ कि आपको ट्रेड से एग्जिट हो जाना चाहिए या फिर आप ट्रेड को रिवर्स कर दो। अब यहाँ पर दो तीन चीजें जो हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। हैमर पैटर्न के अंदर क्या होता है, हैमर पैटर्न के अंदर कोई भी ऊपर की विक नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ नीचे की विक होती है। अब हैमर पैटर्न बनेगा कैसे? प्राइस ओपन हुई, नीचे गई, नीचे बहुत लंबी विक बनाई, फिर अंदर बुल्स एक्टिवेट हो गए, वो प्राइस को ऊपर लेकर आए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ऊपर नहीं लेके आए, उन्होंने प्राइस को ओपनिंग से ऊपर पुश किया और क्लोज कराया। This is a scenario where bulls are getting powerful. Bears तो चलो कंट्रोल में थे ही, बेयर्स कंट्रोल में थे तभी तो नीचे आई प्राइस इतनी, लेकिन कब तक ऐसे कंट्रोल में रहेंगे? There should be shift between the powers, वरना तो मार्केट क्रैश ही हो जाएगा एक टाइम पे। अब यहाँ पर क्या हुआ है, the shift of power is been seen into the candle. अब यहाँ पर हमें देखने को क्या मिल रहा है कि जो कैंडल है उसके अंदर पावर ऑफ शिफ्ट देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आप देखना, आपको दो तीन पॉइंट्स ऐसे देखने हैं जहां से आप एक कंफर्मेशन ले पाओ। सबसे पहले लोग क्या गलती करते हैं, हैमर आया बाय कर लो, हैमर आया इसके अंदर एंट्री ले लो, बहुत बड़ी पोजीशन ओपन कर देते हैं। लेकिन कुछ पॉइंट्स ऑफ, कुछ पॉइंट ऐसे हैं जिनके ऊपर आपको हमेशा फोकस करना है। अगर हैमर आपको ऐसे ही बिना किसी सपोर्ट के दिख रहा होगा तो उस ट्रेड को आपको अवॉइड करना चाहिए, और आपको हैमर सिर्फ और सिर्फ तभी कंसिडर करना चाहिए जब कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा हो। अगर कंसोलिडेशन देखने को नहीं मिल रहा है तो दूसरा पॉइंट जिसके ऊपर आप फोकस कर सकते हो वो ये है कि कैंडल, ये जो पैटर्न है कैंडल पैटर्न, ये आपको सपोर्ट पे देखने को मिलना चाहिए। अगर सपोर्ट पे नहीं है या फिर किसी, अ, कह सकते हैं पावरफुल लाइन पे नहीं है, ट्रेंड लाइन पे नहीं है, तो इस पैटर्न को आप इग्नोर करो, क्योंकि most of the times market का अपना तरीका है, ठीक है। मार्केट के अंदर कोई भी ऐसा पैदा नहीं हुआ जो मार्केट को बिल्कुल कह सके कि ये ऐसा ही बिहेव करेगा। ये सिर्फ और सिर्फ हमारा एनालिसिस होता है, सिर्फ और सिर्फ हमारे प्रेडिक्शंस होते हैं जिसके अंदर हमें 90% ऑफ द टाइम्स एक्यूरेट जो है हमें रहना है, ठीक है। गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी कहता हूं मैं इसे। खैर वो सारी बातें मैं जब रिस्क मैनेजमेंट का प्रॉपर लेक्चर रिकॉर्ड करूंगा उस केस में मैं कवर अप करूंगा। फिलहाल मैं सिर्फ आपको इतना बताना चाहता हूं कि हैमर पैटर्न आपको कब कब इग्नोर करना है और कब कब कंसिडर करना है। आई होप कि आपको हैमर पैटर्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर मैं बात करूँ हैंगिंग मैन की। देखो हैंगिंग मैन हैमर का बस उल्टा है, ठीक है। अगर आप हैमर को इस तरीके से उठा के ऊपर कर दो, ठीक है, हैमर को उठाओ और ऊपर कर दो, तो ये आपको हैंगिंग मैन पैटर्न देखने को मिलेगा। अच्छा, हैंगिंग मैन पैटर्न जो है इसका इंपॉर्टेंस क्या है, ये आपको सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस पे देखने को मिलता है। रेजिस्टेंस के अंदर कई सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है, जैसे हो सकता है कि, अ, वॉल्यूम कम हो रहा हो, या फिर हो सकता है कि पुराना कोई रेजिस्टेंस लाइन हो, कोई पुराना कोई ट्रेंड लाइन हो, तो वहां पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा हो। लेकिन अगर उस ट्रेंड लाइन पे या फिर उस रेजिस्टेंस लाइन पे अगर हैंगिंग मैन पैटर्न बनता है तो आपको अपने ट्रेंड को रिवर्स करना चाहिए या फिर अपने ट्रेड को प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेना चाहिए। अब यहाँ पर हैंगिंग मैन के अंदर वैसे कुछ सिग्निफिकेंस इंपॉर्टेंस नहीं देखा जाता। हैंगिंग मैन पैटर्न वैसे काफ़ी कॉमन है, कई बार देखा भी जाता है। और ये जो पैटर्न्स है, ठीक है, जो भी मैं कह रहा हूँ, ये आपको कब फॉलो करने हैं, या आपको मिनिमम 5 मिनट्स और मैक्सिमम कह सकते हैं 15 मिनट्स पे फॉलो करने हैं। इससे बड़े टाइम फ्रेम पे ये पैटर्न्स काफ़ी देखने जो मतलब, अ, कह सकते हैं कि काफ़ी मुश्किल होता है, ये ऑब्टेन नहीं होते।
लेकिन कई बार होता है कि डोजी जैसे पैटर्न्स, ठीक है, वो वन आवर टाइम फ्रेम पे या वन डे टाइम फ्रेम भी मिल जाते हैं, तो आपको इनको कंसिडर करके चलना है। लेकिन अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर है या फिर कह सकता हूँ कि अगर आपका ऐसा विजन रहता है कि मैं बेस्ट प्राइजेस पे बाय करूँ, बेस्ट प्राइस पे बाय करके मेरा वन परसेंट टू परसेंट जो भी मेरा टारगेट है वो मैं अचीव करूँ, तो आपको फाइव मिनट से लेकर फिफ्टीन मिनट्स के अंदर जो है ये सारी टेस्टिंग करनी चाहिए। अब हो सकता है कि आप में से कोई लोग कहे कि सर मैं तो वन आवर पे ही करूंगा, मैं वन डे पे ही करूंगा, मैं फाइव मिनट्स या टेन मिनट्स पे भरोसा नहीं रखता, तो वो आपकी मर्जी है। मेरा काम है आपको सिर्फ candlestick pattern से अवेयर कराना। टाइम फ्रेम किस तरीके से चूज करना है वो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, उसके अंदर मेरा कोई बाउंडेशन नहीं है। अब हैंगिंग मैन पैटर्न का साइकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? प्राइस ओपन होती है, नीचे जाती है, ऊपर की तरफ पुश होता है, लेकिन फिर भी बेयर्स कंट्रोल में है, इसीलिए जो है हमारे पास एक रेड कलर की बॉडी बनती है और नीचे की तरफ से एक बाइंग प्रेशर तो दिख ही रहा है, बुल रन चल रहा है तो बाइंग प्रेशर तो रहेगा ही, लेकिन बेयर्स अब कंट्रोल लेने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एक छोटी सी बॉडी बन चुकी है। उससे पहले आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूस ग्रीन कैंडल्स आ रही होंगी, विक प्रेशर भी आया लेकिन कैंडल रेड कलर में टर्न नहीं हुई। आप अगर सोच रहे होंगे कि सर इससे पहले भी अगर रेड कलर आता तो क्या हम उसको कंसिडर करते, तो वो सिनेरियो आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि बुल रन के अंदर मोस्ट प्रोबेबली हमेशा ग्रीन कैंडल्स बनती है, फिर जाके कहीं पे एक पॉइंट आता है जहां पर रेड कैंडल बनना शुरू हो जाती है। अगर वो रेड कैंडल किसी पैटर्न से मेल खाती है तो वहां पर आप अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करा सकते हैं, वहां पे अपनी जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये सिंपल सी छोटी सी रेड कैंडल है जो एक काइंड ऑफ करेक्शन कैंडल होती है, अगर वो है तो आप इस ट्रेड को अपना जो है होल्ड कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो दूसरा पैटर्न, ठीक है, जो नेक्स्ट पैटर्न जिसके हमें बात करनी है वो है हमारे पास एंगल्फिंग पैटर्न। अब एंगल्फिंग पैटर्न का मतलब क्या होता है? एंगल्फिंग पैटर्न काफी इंपॉर्टेंट है और ये कई बार मार्केट में देखा जाता है। अब इस वीडियो के अंदर मैं जो बुक, जो बुक के अंदर मैंने लिखा हुआ है, ठीक है, और सॉरी इस वीडियो के अंदर जो मैं बोलने वाला हूँ वो थोड़ा सा डिफर करने वाला है। मैं आपको वो चीज़ बताने वाला हूँ जो बुक के अंदर जो all over the globe follow की जाती है, और मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताने वाला हूँ कि आपको कौन सी चीज़ फॉलो करनी चाहिए। गाइस, मैंने जो अपने ऑब्जर्वेशन से ऑब्जर्व किया है वो दो तीन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। मार्केट के अंदर एक चीज़ फॉलो की जाती है जिसे हम कहते हैं एंगल्फिंग। अब ये एंगल्फिंग का तरीका जो मार्केट में फॉलो होता है वो ये है कि सिंपली आप आने वाली जो कैंडल है, जैसे डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं, विक का हाई और लो जो भी है आप ट्रेस करो, ठीक है, जिस तरीके से ये डायग्राम मैंने बना रखा है उसको एक बार ध्यान से देखो। यहाँ पर ये जो ट्रेस किया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर ये जो ट्रेस मारा हुआ है पीछे की तरफ, अगर ये ग्रीन कैंडल का ट्रेस पीछे वाली रेड कैंडल को पूरी तरीके से कवर करता है तो उसे हम कहते हैं बुलिश एंगल्फिंग। सिमिलरली अगर रेड कैंडल का ट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट कह सकते हैं इसको, ठीक है, ट्रेस कहना अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आपको रिट्रेस समझ सकते हो। अगर मैं इसका सिंपल सा इमेज उठा के पीछे वाली कैंडल पे ओवरलैप करूं और अगर यहाँ पर रेड रेड कलर की कैंडल ग्रीन कलर के कैंडल को कंप्लीटली ओवरलैप करती है तो इसे हम कहते हैं बेरिश एंगल्फिंग।
अब मेरे ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग मैंने जो दो तीन चीज़ें देखी है मार्केट में मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, तो मैंने ये चीज़ नोटिस की है कि आपको विक्स नहीं देखने, आपको बॉडी देखनी है। जैसे अगर कोई बॉडी है ग्रीन कलर की और उसके सामने, ठीक है, ये कैंडल बनी है जिसका विक भी है, जिसका बॉडी भी है, जिसका लो पॉइंट भी है। मैं आपको डायग्राम बना के समझाता हूँ। अब मान के चलो कि हमारे पास एक कोई कैंडल ऐसी है जिसका ऊपर की तरफ एक विक है, नीचे की तरफ एक विक है, ठीक है। ये सिंपल सी कैंडल है और ये जो है, ठीक है, मैं शेडेड कलर को ना रेड कलर मान के चल रहा हूँ, ठीक है। शेडेड जो एरिया होता है ये रेड कलर की कैंडल है। अब इसके सामने ट्रेडिशनल तरीका क्या है कि ट्रेडिशनल तरीका ये कहता है कि इसके सामने अगर कोई कैंडल ऐसी है जिसका जो आ, क्या कह सकते हैं, जिसका जो सिर्फ विक है, अगर आप विक से रिट्रेस करो तो ये पीछे वाली कैंडल को कंप्लीटली ओवरलैप करनी चाहिए। लेकिन मैं कहता हूँ आप इसको इसको ऐसे फॉलो ना करके आप जो मेरा तरीका है उस हिसाब से फॉलो करो। मेरा तरीका क्या है कि मैं बॉडी को देखता हूँ, ठीक है, विक तो छोड़ो, विक की कोई बात नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ बॉडी कंसिडर करता हूँ। मेरे लिए बुलिश एंगल्फिंग तब होता है जब यहाँ पर ग्रीन कलर की कैंडल आ रही हो। जरूरी नहीं है कि मैं नीचे वाली विक को कंसिडर करूं, अगर ये कैंडल ऐसा भी है तो भी मैं इसको बुलिश कंसिडर करता हूं, क्योंकि मेरे हिसाब से जो यहाँ पर ऑब्जर्वेशन आती है वो ये है कि जब जब बॉडी पूरी तरीके से पिछली बॉडी को ओवरलैप कर रही है तो वहां पर हमारे पास एक क्लियर इंडिकेशन है कि पिछली वाली कैंडल का डोमिनेंस अब खत्म हो रहा है और आने वाला जो प्लेयर है वो ज्यादा पावरफुल हो रहा है। I hope कि आपको जो मैंने तरीका बताया, ठीक है, एंगल्फिंग का, वो आपको समझ में आ रहा हो। पहले जो ट्रेडिशनल तरीका जो आज भी फॉलो किया जाता है वो ये है कि विक से रिट्रेसमेंट मारो। मैं कहता हूं नहीं, आप बॉडी से रिट्रेसमेंट मारो। तो सिंपली यहाँ पर बुलिश एंगल्फिंग, बेरिश एंगल्फिंग का इतना सा ही इंपॉर्टेंस है कि यहाँ पर आप सिर्फ इतना देखो कि ओवरलैप करने के बाद आपको कौन सी चीज डोमिनेंस में दिख रही है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि आपको बुलिश एंगल्फिंग कब देखने को मिलेगा, जब आप सपोर्ट पे हो। आपको बेरिश एंगल्फिंग कब देखने को मिलेगा, जब आप रेजिस्टेंस पे हो। Most of the time market के अंदर ये चीज देखी जाती है कि ये पैटर्न सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे नहीं देखने को मिलते, ये फिबोनाची लेवल्स पे देखने को मिलते हैं। अब फिबोनाची लेवल्स भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल होती है, लेकिन उसके अंदर जाने के लिए पहले हमें इस लेक्चर को पूरा समझना पड़ेगा। जब मैं टेक्निकल इंडिकेटर्स का लेक्चर आपके साथ शेयर करूंगा तब आपको ये फिबोनाची लेवल्स और जो मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस बात कर रहा हूँ ये आपको समझ में आने वाला है। फिलहाल आप एक अच्छे स्टूडेंट की तरह सिर्फ इतना समझ लीजिए कि ये नाम का कोई पैटर्न होता है जो इस तरीके से वर्क करता है। जब जब बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न आएगा तब तब मार्केट के अंदर बुल्स एक्टिवेट होकर प्राइस को ऊपर लेके चले जाएंगे। जब जब बेयर, जब जब बेरिश एंगल्फिंग होने वाला है तब तब प्राइस क्या है, इधर से नीचे जाने वाला है, प्राइस के अंदर एक गिरावट आने वाली है। अब यहाँ पर आई होप कि आपको मैंने एंगल्फिंग पैटर्न भी समझा दिया है। तो आज के लेक्चर में मैंने जो टॉपिक्स कवर किए वो है हमारा हैमर, फिर डोजी, फिर माराबुजू और एंगल्फिंग। अब लास्ट टॉपिक जिसको मुझे कवर अप करना है वो है ट्विन टावर, ठीक है। इसको हम लोग ट्विन टावर भी कहते हैं, इसको हम लोग ट्वीजर भी कहते हैं। तो this is up to you कि आप इसको क्या नाम देना चाहते हो। सबसे बेस्ट पार्ट इस ट्वीजर के अंदर क्या है, ट्वीजर पैटर्न सिंपल सा इतना सा ही है कि यहाँ पर आपको एक कैंडल का रेप्लिका देखने को मिलेगा। The candle would be completely identical, जिसे हम कहते हैं ना क्लोन है, उसी तरीके से ये कैंडल बनती है, बस इसका कलर अलग होता है। अब यहाँ पर मैंने दोनों तरफ आपके सामने डायग्राम बना रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सपोर्ट लेवल होता है, प्राइस नीचे गिर रहा है, एक पॉइंट से उसको सपोर्ट की तरफ से बुल्स एक्टिवेट हुए। सिमिलरली सेम आइडेंटिकल कैंडल बनी और उसके बाद उस आइडेंटिकल कैंडल बनने के वजह से हमने उसको नाम दिया है ट्विन कैंडल, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं ट्विन टावर। अब जब जब भी ट्विन टावर बनता है वहां से हमें एक रिवर्सल देखने को मिलता है। अब candlestick patterns के अंदर कुछ भी ज्यादा जो है डिस्कशन करने के लिए नहीं होता है और इसके अंदर मैं भी कुछ ज़्यादा बोल नहीं सकता। The only thing you need to consider is कि यहाँ पर आपको साइकोलॉजी समझनी है कि सपोर्ट पे अगर हैमर आ रहा है तो वहाँ से ट्रेंड रिवर्स होने वाला है, सपोर्ट पे अगर बुलिश एंगल्फिंग आ रही है तो वहाँ से ट्रेंड रिवर्स होने वाला है, रेजिस्टेंस पे बेरिश एंगल्फिंग आ रही है तो वहाँ से ट्रेंड रिवर्स होने वाला है। तो ये एक छोटे-छोटे तरीके से हम एनालिसिस कर सकते हैं कि किस पॉइंट पे आपको एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। तो I hope कि आज के लेक्चर में मैंने जो भी चीज़ें पढ़ाई है वो आपको समझ में आई होंगी। ये लेक्चर थोड़ा छोटा है as compare to other lectures. इसके अंदर छोटे रहने के पीछे रीजन यही है कि इसके अंदर डिस्कस करने के लिए हमारे पास ज़्यादा चीज़ें नहीं होती। अब आप सोच रहे होंगे कि अच्छा आप प्रैक्टिकल भी करके दिखाओ, तो प्रैक्टिकल मैं आपको तब करके दिखाऊंगा जब हम इन ट्रेडिंग व्यू का लेक्चर एक बार कवर अप कर लेंगे। उसकी आप चिंता मत कीजिए, बस आप मुझे कमेंट्स के थ्रू बता सकते हैं कि आपको और क्या-क्या चीज़ें आप मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं कवर अप कराऊं, तो वो सारी चीज़ें आपको आने वाले वीडियोस में मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि आपको देखने को जरूर मिलेंगी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। I hope कि आपको इस वीडियो में काफ़ी मजा आया होगा, काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। अगर आप इस पर्टिकुलर लेक्चर का जो ये डॉक्यूमेंट है, अगर आप इसका कॉपी चाहते हो, इसका पीडीएफ चाहते हो, सिर्फ और सिर्फ चैप्टर 5 का पूरी बुक अगर आप लेना चाहते हो तो आप अमेजॉन से ले सकते हो। लेकिन अगर आप इस चैप्टर 5 का एक कॉपी अपने पास चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पे आप मुझे डीएम कीजिए, वहां पर मैं आपको ये कॉपी सेंड कर दूंगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और लेक्चर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।